चुप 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 अब ही दस बज़ रहे हैं आज हम लेठ ही उठें क्योंकि हम काभी ठक गये थे कल की ड्राइविंग काफी हेक्टिक थे क्योंकि मैंने कुछ अराउंड नाइन टू टेन आवर्स ड्राइव किया था आज का प्रेकफास्ट घर से करके ही निकले हैं मैंगलोर में काफी सारे बीचेज है बट मैंने फ्लेक्ट किया है पनमबूर बीच जो यहां से 14 किलोमीटर्स है जैसा आपको पता है कि हमारी ट्रेप अनप्लांड है सो पहले हम पनमबूर बीच जाएंगे वहाँ पर मस्तिक करेंगे अगर उसके बाद हमें मौका मिला तो हम बाकी और भी बीचेज घुमेंगे जाते हुए जो साइड में आपको जो सी व्यू दिख रहा है वो बहुत ही सुन्दर और बहुत ही आननद देने वाला है तो हम बाते बंद करते हैं और व्यू का मजा लेते है हम पहुच गहें पनमबूर बीच एक काफी बड़ा एंसास उत्रा है यहां चोटे-चोटे काफी सॉप्स है जो अभी साइड बंद है यहां पे काफी और लोग भी है जो बीच के मजे ले रहे हैं ऊपर से यह बीच किसी रिसॉर्ट की तरह दिख रहा है बहुत ही सुन्दर अद्बुत चलो मैं अभी फैमली के साथ बीच पे जाके बीच के मजे लेता हूँ कर दो लुब लुब हम पास के होटल में ही आए हुए है दुबहर के एक बच चुके है और हमें काफी भूख भी लगी है तो देखते हैं क्या-क्या मिलता है यहां फिश फ्राई हो रही है फिश की काफी हेवी स्मिल आ रही है कुछ खटी सी शाद टैमरीन डाल के लोग फ्राई कर रहे हैं देखने में तो बहुत टिम्टिंग है चलो फिश फ्राई योड़े करते हैं और खाने का मज़ा लेते हैं हुआ हमने थोड़ी लोकल शॉपिंग भी की खाना बहुत यमी था और खाने के बाद हम पास के ही किसी और बीच क्लेनिकल पर हैं हमें रास्ते में एक बहुत ही सुन्दर टेंपल दिखा जो बिल्कुल सोने की दर चमा कराना तो हमने अपनी गारी टेंपल के घुमा दी इस टेंपल के बारे में मेरे भाईया ने बताया था जो हम रात को खुमने आने वाले हैं तो हम बाहर से ही दरसन करते हैं और फिर निकलते हैं अब हम पहुच गए हैं तनीर भवी बीच यह भी काफी सुन्दर दिख रहा है बहुत शान्त काफी कम लोग है बर फिर भी लोग है इस बीच पर आप बोर्ट से भी आ सकते हैं पनमुर बीच से यहां पर हमने केमल राइट भी किया और बच्चों के साथ मिलकर काफी सैंड कैसल बनाया है काफी अच्छा मोसम भी है चलो बीच के मज़े लेते हैं यह बीच हम लोगों को बहुत पसंद आया इस बीच की अच्छी बात यह है कि इस बीच के चारों तरफ काफी सारे ख्रीज है सो अगर आपको दुपहर में धूप लगती है यह गर्मी बढ़ती है तो आप वहाँ पी जाके बैठके बीच के मज़े लेते हैं अब साम हो गई है सारे पांच बच चुके हैं अब थोड़ी दिर बैठके हम घर के और निकलेंगे आज का दिन काफी अच्छा था आज का हमारा पूरा दिन बीच के ना काफी मज़े किये हमने अब हम घर के और निकल चुके हैं आज हमारा रात को मंद्री जाने का यह प्लान है और उसके बाद हम डीनर बाहर ही करेंगे यहाँ पे काफी एक फेमस सिज्जर का रिस्टुरेंट है जहां भाईया ने डीनर प्लान किया है यह रात की कुछ हमारी फैमिली पिक्स है जो मैं आप लोग के साथ शेयर करना हूँ आज के लिए लेता हूँ अलबिदा कल सुबह मिलते हैं अगली जर्नी के लिए गुट नाइट